नमस्कार, मेरा नाम है अंशिता। लगता है नरेंद्र मोदी की पार्टी ने खुलकर मान लिया है कि पत्रकारों को वो खिला पिलाकर सेट रखती है। पार्टी के एक बहुत बड़े नेता ने अपने कार्यकर्ताओं को ज्ञान दिया है कि जिसकी जितनी औकात उसके आगे उतना टुकड़ा फेंकते रहो, वो अपनी कलम और आवाज तुम्हारे कदमों में न्यौछावर कर देगा। तुम कहोगे नाचो तो नाचेगा, तुम कहोगे गाओ तो गाएगा, तुम कहोगे चाटो तो चाटेगा। यकीन ना हो तो ये ऑडियो क्लिप सुनिए।
माध्यम म्हणजे प्रसार माध्यम म्हणजे तुम्ही ज्या चार बूथवर काम कराल त्या चार बूथवर इलेक्ट्रॉनिक मीडियावाला कोण आहे, ते टिल्लूवाले पंप त्याने छोटे छोटे फिरतात गावात,
ये महाराष्ट्र बीजेपी के अध्यक्ष हैं, नाम है चंद्रशेखर बावनकुले। इनका ये ऑडियो क्लिप खूब वायरल है। ये क्लिप बीजेपी के बूथ प्रमुखों के एक सम्मेलन का है। इस सम्मेलन में कुछ कार्यकर्ताओं ने पूछा था कि कुछ पत्रकार बहुत सवाल पूछते हैं, बड़े वाले तो नहीं पूछते और बहुत बड़े वाले तो एकदम आपकी तरह हो गए हैं, लेकिन छोटे वाले बहुत पूछते हैं, उनसे कैसे निपटा जाए। इस पर बावनकुले ने बताया कि ये तो बड़ा आसान है, ऐसे लोग ज्यादा नहीं होते, मुश्किल से पांच सात होते हैं, सबको खिलाओ पिलाओ, कुछ सुविधा दो और फिर कमाल देखो।
पोर्टलवाले आपल्या बूथवर न्यूसन्स तयार करणारे कोण, आपण एवढं चांगलं काम करतो तो असं टाकते एखादं जसं बॉम्बच फुटला गावात. ते चार पाच जे लोक पत्रकार आहे तुमच्याकडे चार बूथवर कोण कोण कलाकार आहे त्यांना यादी बनवणे पाच सात लोकांची, ज्या पाच सात लोक
इस ऑडियो से ये तो पता चल गया कि बीजेपी क्या खेल खेलती है, कैसे न्यूज चैनलों को अपने इशारों पर नचाती है और कैसे पत्रकारों को पालतू बनाती है। बीजेपी नेता बावनकुले ऑडियो में साफ कह रहे हैं कि पत्रकारों को खिलाओ पिलाओ ताकि वो नेगेटिव ना लिखें। वो सिखा रहे हैं कि कैसे मीडिया को कंट्रोल किया जाता है। महाराष्ट्र के भाजपा प्रमुख चंद्रशेखर बावनकुले अपने पार्टी वर्कर्स को कमाल की नसीहत दे रहे हैं। पत्रकार बहुत महंगे नहीं बिकते, उन्हें खरीदना बहुत आसान होता है और वो बहुत सस्ते में बिक जाते हैं। किसी भी ढाबे पर खिला पिला दो और बन गया काम। सारी नेगेटिव खबरें मीडिया से गायब।
चार बूथवर किती राहणार आहे? राहणार आहे एक दोन पोर्टलवाले असतील, एक दोन प्रिंट मीडियावाले असतील, एक दोन इलेक्ट्रॉनिक मीडियावाले असतील, पाच सहा. त्यांना महिन्यात एक वेळा चहा प्यायला बोलवायचं त्यांनी. त्यांनी महाविजय दोन हजार चोवीस पर्यंत आपल्या विरुद्ध काही लिहू नये. चहा प्यायला बोलवायचं झाले, चहा प्यायला बोलवायचं म्हणजे समजलं तुम्हाला काही त्यात कमी जास्त तर सुजय विखे आहेत भेटले.
आपको पता ही है कि 2024 लोकसभा चुनाव की तैयारियों ने जोर पकड़ लिया है। वैसे भी बीजेपी हमेशा चुनावी मोड में रहती है, लेकिन इंडिया गठबंधन की बढ़ती मजबूती से उसकी टेंशन बढ़ी हुई है। महाराष्ट्र में जिस तरह से सरकार चल रही है, उससे लग रहा है कि विधानसभा और लोकसभा के चुनाव कहीं एक साथ ना हो जाएं। सारी पार्टियां इसी हिसाब से तैयारी में जुटी हुई हैं। बीजेपी भी काम पर लग गई है। इसी को लेकर महाराष्ट्र बीजेपी अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले अहमदनगर पहुंचे थे। यहां वो पहुंचे तो भाजपा कार्यकर्ताओं को बूथ मैनेजमेंट सिखाने थे, लेकिन ऑडियो से पता चल रहा है कि नेताजी तो मीडिया को काबू में करने की ट्रिक बता रहे हैं। दरअसल ऑडियो में बावनकुले को कहते हुए सुना जा सकता है कि वीडियो जर्नलिस्ट न्यूज पोर्टल चलाते हैं, ये आपके इलाकों में जाएंगे और एक छोटी सी घटना को बढ़ा चढ़ा कर बताएंगे। ऐसे उधम मचाने वाले प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जर्नलिस्ट की लिस्ट बनाइए और ढाबों में चाय पर बुलाइए। उनसे कहें कि 2024 के लोकसभा चुनाव आने वाले हैं, इसको देखते हुए हमारे बारे में नकारात्मक ना छापें। मतलब कि बावनकुले अपने कार्यकर्ताओं को समझा रहे हैं कि बहुत प्यार के साथ पत्रकारों को धमका दो कि सरकार के खिलाफ कुछ भी गलत छापने की इजाजत नहीं है। यही नहीं, बावनकुले ने आगे कहा कि पत्रकार बहुत महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि वो लोगों की राय तक बदल सकते हैं। पत्रकार वोटर भी होते हैं। अगर आप उनसे नहीं मिलेंगे, उनसे बात नहीं करेंगे या उनकी राय नहीं लेंगे तो ये अच्छा नहीं है। आप मेरे कहने का मतलब समझ रहे हैं ना कि पत्रकारों को चाय पर क्यों बुलाना है। बीजेपी नेता का तो पता नहीं, लेकिन विपक्ष और बाकी लोग जरूर समझ गए कि अध्यक्ष जी क्या कहना चाह रहे थे। इसके बाद विपक्ष ने हंगामा मचाना शुरू कर दिया। महाराष्ट्र के विपक्ष के नेता विजय वडेट्टीवार ने कहा कि हर पत्रकार बिकाऊ नहीं होता। भाजपा वाले क्या सोचते हैं कि पत्रकार टुकड़ों पर पाले जाते हैं। मैं आपके टॉप लेवल और स्थानीय नेताओं की बेचैनी समझ सकता हूं क्योंकि वो असहमति की आवाज को नहीं दबा सकते, लेकिन आप तो सीधे पत्रकारों को ऑफर देने लगे, जनता आपको रुला देगी। वहीं एनसीपी शरद पवार गुट के प्रवक्ता क्लाइड क्रेस्टो ने ट्विटर पर लिखा कि बावनकुले भाजपा कार्यकर्ताओं से सच बोलने वाले पत्रकारों के साथ अच्छा व्यवहार करने को कह रहे हैं या फिर उनका बयान सच्चे पत्रकारों के लिए धमकी है। अब जब बीजेपी की पोल खुल गई और प्रदेश अध्यक्ष घिर गए तो अपने बयान पर सफाई देने लगे। कह रहे हैं कि मैंने तो पत्रकारों को सम्मानजनक सत्कार की बात कही थी, कार्यकर्ताओं को ये बात समझने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन लोग चुटकी ले रहे हैं कि आप जनता को जितना भोला और बेवकूफ समझते हैं वो ऐसी है नहीं। उसे आपके कहने का मतलब अच्छी तरह समझ आ गया है। अगर बात सिर्फ आदर सत्कार की ही थी तो ऐसा क्यों कहा कि उनसे कहें कि 2024 के लोकसभा चुनाव आने वाले हैं, इसलिए हमारे बारे में नकारात्मक ना छापें।
वहीं अब विवाद बढ़ा तो उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस को भी बावनकुले के बचाव में आगे आना पड़ा। उन्होंने कहा कि बावनकुले ने क्या कहा और बयान को क्या समझा गया, ये दो अलग-अलग बातें हैं। उनकी कही बात को दूसरे तरीके से व्याख्या करने की जरूरत नहीं है। कभी-कभार आप कार्यकर्ताओं से हल्के-फुल्के अंदाज में कुछ कह रहे होते हैं, इसे तूल देने की जरूरत नहीं है। लेकिन फडणवीस की सफाई का भी कोई फायदा नहीं हुआ। बावनकुले के विवादित बयान की वजह से उनकी और उनकी पार्टी की खूब फजीहत हो रही है, क्योंकि आप तो जानते ही हैं कि विपक्ष पहले ही मेन स्ट्रीम मीडिया को गोदी मीडिया बुलाता है। वो बीजेपी पर आरोप लगाता है कि उसने मीडिया मैनेजमेंट किया हुआ है। यही नहीं, पिछले दिनों खबर भी आई थी कि इंडिया गठबंधन ने बड़े चैनलों के नामी पत्रकारों को बैन कर दिया है। इस पर हमने कई वीडियो भी बनाए थे। विपक्ष ने यह कदम इसलिए उठाया क्योंकि उनका मानना है कि एंकर बीजेपी प्रवक्ता की तरह बात करते हैं, यानी मीडिया और मोदी सरकार के बीच सांठगांठ चल रही है। इसके आरोप पहले ही लग रहे थे, लेकिन अब बावनकुले के इस ऑडियो ने तो इन आरोपों की पुष्टि ही कर डाली। उनके ऑडियो से पता चल रहा है कि बीजेपी का फॉर्मूला क्या है। अब बीजेपी चाहे कितनी भी सफाई दे, बात तो फैल चुकी है। इसलिए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष के इस बयान के बाद महाराष्ट्र के पत्रकार और पत्रकार संगठनों ने बावनकुले के बयान की निंदा की। एनसीपी सांसद सुप्रिया सुले ने कहा कि बीजेपी को खुले तौर पर बताना चाहिए कि उन्हें लोकतंत्र व्यवस्था मान्य है या नहीं। ऐसे गैर जिम्मेदाराना बयान पर पत्रकारों और जनता से माफी मांगनी चाहिए। यानी कि बीजेपी और बावनकुले दोनों ही बुरी तरह फंस गए हैं, क्योंकि बीजेपी की पोल खुल गई है जो विपक्ष ने नहीं बल्कि उनके अपने नेता ने खोली है। वो भी किसी छोटे मोटे नेता ने नहीं बल्कि महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष ने। अब बीजेपी समझ नहीं पा रही है कि इसका क्या तोड़ निकाला जाए। तो इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।